नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में देखने वाले बैंकरप्ट कंपनी के बारे में जो ए डी ए जे यानी अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप से बिलोंग करती थी। कंपनी का नाम है RNAVAL यानी Reliance Naval and Engineering limited के बारे में। तो इस स्टॉक के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट है, कौन सी खबर है कंपनी के लिए पूरे डिटेल में देखने वाले। उसके बाद स्टॉक भाग रहा है लगातार Upper circuit में पिछले एक हफ्ते से, उसके पीछे के रीज़न क्या है वो पूरे डिटेल में देखने वाले। लेकिन वीडियो के स्टार्ट में बताना चाहूँगा, जो भी कंपनी है बहुत ही ज़्यादा रिस्की कंपनी है। एक तो आपको यहाँ पे अच्छे रिटर्न बना के देगी, या फिर इसके उल्टा भी हो सकता है, आपका पूरा का पूरा पैसा डुबा भी सकते हैं, मतलब जीरो भी कर सकते हैं। तो ऐसा स्टॉक है, यहाँ पे खुद का स्टडी ज़रूर कीजिए, उसके बाद आप लोग यहाँ पे बाय और सेल के लिए डिसीजन ले सकते हैं। तो जैसे कि जो Reliance Naval यानी RNAVAL एनसीएलटी में यानी कि कोर्ट में एडमिट थी, आप लोगों को पता रहेगा। यहाँ पे कंपनी बैंकरप्ट होने के बाद जो भी बैंक से लेंडर से इन्होंने यहाँ पे एनसीएलटी में खींचा था। तो यहाँ पे एनसीएलटी में जाने के बाद यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे रेजोल्यूशन प्लान पास किया गया था जो भी कमेटी ऑफ क्रेडिटर है इनके द्वारा। तो यहाँ पे बहुत ही बड़ी यहाँ पे कंपनी सामने से आई थी और Reliance Naval के ऊपर बीट लगाई थी। उस कंपनी का नाम है स्वैन एनर्जी। तो इन्होंने रिलायंस यहाँ पे जो नेवल है इसको खरीद लिया था। तो यहाँ पे खरीदने के बाद क्या होता है, जो पुराने शेयर होल्डर थे इनका क्या करना है उसके लिए यहाँ पे मीटिंग होते हैं। तो अभी तो फिलहाल ये बता रहा जा रहा है कि जो पुराने लोग हैं, पुराने शेयर होल्डर है, इनको 275 शेयर के बदले सिर्फ एक शेयर मिलने वाला है स्वैप रेशियो। मतलब सोच सकते हैं कितना बड़ा नुकसान है जो भी पुराने लोग हैं, पुराने शेयर होल्डर है इनका। तो देखिए स्टॉक मार्केट में ऐसे रहता है, अगर कोई बैंकरप्ट कंपनी को सामने से कोई बड़ी कंपनी खरीदते तो हमेशा ऐसा ही किया जाता है, जैसे कि हमने रुचि सोया में देखा था, 100 शेयर के बदले सिर्फ एक ही शेयर मिला था। उसके बाद डी एच एफ एल में तो पूरा का पूरा कैपिटल जीरो होता, लेकिन एटलीस्ट यहाँ पे एक तो शेयर मिल रहा है, एक उम्मीद की राह बोल सकते हैं। देखिए पूरा तो पैसा डूब ही रहा है, एटलीस्ट कुछ तो अमाउंट वापस मिलेगा एक शेयर मिलके। तो ऐसा बहुत सारे बार हुआ है कि जो छोटे लोग रहते, छोटे इन्वेस्टर रहते, उनका पैसा हमेशा डूबता है स्टॉक मार्केट में अगर कंपनी बैंकरप्ट होती है तो। ये तो हो गया पुराना न्यूज़। तो नया अपडेट क्या है, जैसे कि हम लोग आ गए बी एस ई के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, तो वहाँ पे सी I R P के लिए एक अपडेट दिया गया है, जो भी मतलब क्या रहता है कारपोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन प्रोसेस करके रहता है, इसके लिए एक अपडेट आ चुका है। तो इसका अपडेट क्या है, यहाँ पे जो सेकंड मीटिंग हो चुकी है किसकी, monitoring committee of corporate debtors. तो इसका पहला मीटिंग पिछले हफ्ते हुआ था, इसका सेकंड मीटिंग यहाँ पे सेवेंथ जनवरी के दिन यहाँ पे हो चुका है, सेवनटीन जनवरी के दिन यहाँ पे इसका मीटिंग हो चुका है। तो आगे जाके देख लेते हैं इन्होंने क्या यहाँ पे आउटकम निकाला है। अगर कुछ अच्छा आउटकम रहेगा तो मैं भी आगे जाके जो Reliance Naval का स्टॉक है भाग सकता है। ये तो हो गया यहाँ पे छोटा सा अपडेट। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी सेलर अवेलेबल नहीं है, सिर्फ बायर है। लगभग यहाँ पे थर्टी थ्री लैक्स लोगों ने यहाँ पे बाय ऑर्डर लगाए। तो इतने बड़े बाय ऑर्डर कौन लगा रहा है, ये भी एक बड़ा क्वेश्चन है। देखिए स्टॉक मार्केट में कैसे रहता है, अगर कोई छोटी कंपनी रहती है जैसे कि दस रुपये का स्टॉक, दो रुपये का स्टॉक, ऐसे स्टॉक में कैसे रहता है, एक तो जो stocks रहते हैं न्यूज़ के ऊपर भागेंगे या फिर जो दूसरा पर्सन रहता है वो रहते हैं ऑपरेटर। अगर कुछ अच्छी खबर रहेंगे तो बड़े-बड़े लोग इस स्टॉक को पहले ही खरीद लेते हैं, क्योंकि जो खबर रहते हैं पहले यहाँ पे रिपोर्ट के द्वारा उन लोगों को पता चलते हैं। लेकिन यहाँ पे दूसरा जो रीज़न रहता है स्टॉक भागने का, वो मे भी ऑपरेटर रह सकते। तो ऑपरेटर मतलब कौन रहते, जिनके पास लाखों करोड़ रुपए रहते, ऐसे लोग रहते हैं कि यहाँ पे स्टॉक को मैनिपुलेट करने की कोशिश करते। तो ये लोग क्या करते, ऐसे स्टॉक को पहले यहाँ पे बाय करेंगे, ज़्यादा बाय ऑर्डर लगा देंगे। जैसे ही छोटे स्टॉक में ज़्यादा बाय ऑर्डर देते हैं तो यहाँ पे स्टॉक Upper circuit में भागता है। जैसे टॉप लेवल पे जाएगा तो ये लोग क्या करते हैं, यहाँ पे स्टॉक को बेचना चालू करते हैं। तो हमेशा रिटेल इन्वेस्टर छोटे लोग क्या करते हैं, यहाँ पे तेज़ी देख के स्टॉक को बाय करने की कोशिश करते हैं। जैसे टॉप लेवल पे यहाँ पे छोटे-छोटे लोग बाय करने की कोशिश करेंगे तो ऑपरेटर लोग अपना यहाँ पे माल बेचना चालू करेंगे और स्टॉक को लगातार लोअर सर्किट में गिरा देंगे। तो हमेशा जो नुकसान रहता है छोटे इन्वेस्टर का, रिटेल इन्वेस्टर का होता है। तो ऐसे स्टॉक में कभी भी पार्टिसिपेट नहीं कर रहे। जब भी स्टॉक भागता है पेनी स्टॉक, उस स्टॉक को बाय करने की कोशिश कभी भी नहीं करना चाहिए। बहुत सारे लोगों ने अभी तो फिलहाल बाय ऑर्डर लगाए रहेंगे। देखिए जिस दिन आपके पोर्टफोलियो में जो स्टॉक यहाँ पे आ जाएगा उस दिन लोअर सर्किट लगना चालू हो जाएगा और टॉप लेवल पे आप लोग फंस सकते हैं। तो ऐसे कभी भी रैली आते हैं यहाँ पे पेनी स्टॉक में कभी भी पार्टिसिपेट नहीं करना है, मे भी आपको फंसाया जा सकता है टॉप लेवल पे। तो सोच समझ के खुद का स्टडी जरूर कीजिए। अगर आप पुराने शेयर रहेंगे तो आप इंतज़ार कर सकते हैं, आगे जाके एनसीएलटी में भी दूसरा फैसला सुना भी सकते हैं। उसके बाद स्टॉक का यहाँ पे जो फ्यूचर है डिपेंड करेगा। ये तो था आज का एक वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।